22 अगस्त 1950 को जयपुर में जन्मे डॉक्टर अशोक पनगड़िया न्यूरोलॉजी यानी तंत्रिका विज्ञान के विशेषज्ञ हैं। प्रसिद्ध लेखक और इतिहासकार डॉक्टर बी एल पनगड़िया के पुत्र डॉक्टर अशोक पनगड़िया तंत्रिका विज्ञान के ऐसे विशेषज्ञ हैं जिनके अनुभव की दरकार देश के प्रमुख अस्पतालों को तो है ही, विदेशों में भी समझी जाती है। कई देशों में अपने अनुभव का ज्ञान बांटने के साथ ही इस क्षेत्र में हो रहे नए शोध कार्यों की जानकारी ले चुके डॉक्टर अशोक पनगड़िया अध्ययन के दौरान ही अपनी प्रतिभा को साबित कर चुके थे। एमबीबीएस की पढ़ाई के दौरान कई सम्मान और पुरस्कार हासिल कर चुके डॉक्टर पनगड़िया को भटनागर स्वर्ण पदक से भी नवाजा गया तो स्नातकोत्तर की पढ़ाई के दौरान उन्हें सीनियर रिसर्च फेलोशिप भी दी गई। डॉक्टर पनगड़िया की उपलब्धियों में बहुचर्चित डॉक्टर वीसी राय मेडल भी शामिल है। राष्ट्रपति के द्वारा इस पुरस्कार से नवाजे जा चुके डॉक्टर पनगड़िया के मुताबिक इस तरह के पुरस्कार उत्साह भी बढ़ाते हैं तो जिम्मेदारियों का एहसास भी कराते हैं।
पुरस्कार जब भी किसी व्यक्ति को मिलते हैं तो आंतरिक खुशी होना एक स्वाभाविक है और इससे हमें और मजबूती मिलती है, मन को प्रसन्नता होने से और मरीज़ों की देखभाल बेहतर रूप से की जा सकती है और हमें ईश्वर से प्रार्थना करने की शक्ति बढ़ती है कि हम अपने कार्य को और सुचारू रूप से जारी रखें।
राजस्थान के पहले उपाधि धारक न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर पनगड़िया का मानना है कि भागम भाग के इस दौर में तनाव के साथ कई बीमारियाँ जन्म ले रही हैं, लिहाजा तनाव पर नियंत्रण जरूरी है।
तनाव एक शब्द ऐसा है कि हर व्यक्ति के लिए अलग-अलग है। जो थोड़ा बहुत स्ट्रेस या तनाव है वो तो जीवन में आगे बढ़ने के लिए आवश्यक है। सबसे सिंपल सी बात यह है कि आप अगर ईमानदारी से काम करें, अपने भोजन इत्यादि का समय पर या एक टाइम मैनेजमेंट अच्छा रखें और भी ईश्वर में विश्वास रखें और जीवन की तेज़ भागा दौड़ से बचें, तो मेरे ख्याल से काफ़ी कुछ इन चीज़ों पे कंट्रोल किया जा सकता है।
चिकित्सा के साथ साथ ज्योतिष में रुचि रखने वाले डॉक्टर पनगड़िया वक्त मिलता है तो सैर सपाटे पर भी निकलते हैं और संगीत सांस्कृतिक आयोजनों में सुकून तलाशते हैं। लेकिन उन्हें असली सुकून तब मिलता है जब उनकी वजह से आम आदमी के चेहरे पर खुशी की परछाई आती है।